सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno Vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली Realme वालों ने अपने Realme के डिवाइसेस के ऊपर जनवरी 2023 का सॉफ्टवेयर अपडेट प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दिया है। और इस वीडियो में मैं Realme UI 3.0 and Realme UI 4.0 का कौन कौन से डिवाइसेस में सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिला, साथ ही Realme के न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट नोटिस और साथ ही Realme के सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट के बारे में मैं यहाँ पर बताऊंगा। तो यहाँ पर मैं पूरे के पूरे डिवाइस लिस्ट शेयर करूंगा जिन्हें जनवरी 2023 का सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिल चुका है। तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर डिवाइस लिस्ट के बारे में बात करने से पहले हम चलते हैं Realme community पर। आपको पता ही होगा दोस्तों कि जो भी सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट होता है उसका इंफॉर्मेशन हमें Realme community के ऊपर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जनवरी 2023 में जो भी सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट हुआ है उसमें किसी किसी डिवाइसेस को दिसंबर 2022 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है और किसी किसी डिवाइसेस को जनवरी 2023 का करंट मंथ का लेटेस्ट एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है। अब बात की जाए जनवरी 2023 की डिवाइस लिस्ट की, तो यहाँ पर Realme C30s, Realme 10 Pro Plus 5G, Realme C25s and Realme Narzo 50A को Realme UI 3.0 and Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए Realme के जनवरी मंथ का फर्स्ट सॉफ्टवेयर अपडेट नोटिस की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों नाइन्थ जनवरी से फिफ्टींथ जनवरी के बीच में। जहां पर डिवाइस लिस्ट की बात करें तो Realme GT Master Edition and Realme 9 4G को Realme UI 4.0 का अर्ली एक्सेस अपडेट देखने को मिलेगा और Realme 8 5G and Narzo 30 5G को Realme UI 4.0 का ओपन बीटा अपडेट देखने को मिलेगा। इसी के साथ Realme GT Master Edition को Realme UI 4.0 based on Android 13 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का अर्ली एक्सेस अपडेट देखने को मिल चुका है, जो कि अपडेट नोटिस के अनुसार यहां पर देखने को मिलता है। इसी के साथ Realme Pad Mini को जनवरी 2023 के अपडेट के साथ न्यू OTA update देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की, तो Realme C21Y, Realme C25Y and Realme C33 को Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ बात की जाए अगले डिवाइसेस की, तो Realme Narzo 50 5G, Realme C25 and Realme GT Neo 3 को Realme UI 3.0 and Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है।
इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की तो Realme 8 5G and Narzo 30 5G को Realme UI 4.0 based on Android 13 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का ओपन बीटा अपडेट देखने को मिल चुका है, जो कि सॉफ्टवेयर अपडेट नोटिस के अनुसार देखने को मिला है। इसी के साथ Realme C11 2021, Realme Narzo 50i and Realme C21 को Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की तो Realme 7, Realme Narzo 20 Pro and Realme Narzo 30 को Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme Narzo 50 Pro 5G and Realme 9 4G को Realme UI 4.0 based on Android 13 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का stable update and Realme 9 4G को अर्ली एक्सेस अपडेट देखने को मिल चुका है, जो कि सॉफ्टवेयर अपडेट नोटिस के अनुसार देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की तो Realme 8, Realme GT Neo 2 and Realme GT 2 Pro को Realme UI 3.0 and Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme 9 Pro Plus, Realme Pad X and Realme Pad को जनवरी 2023 का stable update and Realme 9 Pro Plus को Realme UI 4.0 का जनवरी मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Realme 9i, Realme Narzo 30 5G and Realme 8 5G को Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जनवरी मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme 10 Pro Plus 5G, Realme Narzo 30A and Realme C30 को Realme UI 3.0 and Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ जनवरी 2023 का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। तो ये रहा दोस्तों पूरे के पूरे डिवाइस लिस्ट जिन्हें जनवरी मंथ में Realme UI 3.0 and Realme UI 4.0 का अपडेट देखने को मिला। अब दोस्तों बात की जाए Realme के सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट की, तो यहाँ पर दोस्तों Realme ने काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट प्रोवाइड करवाए हैं जिन्हें आप अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram ग्रुप का लिंक जो है ऐड कर दिया है, आप वहां पर जाकर डाउनलोड करके अपने सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट कर सकते हैं। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।